आने वाले वक्त में बिहार की राजनीती में कुछ भी हो जाए तो यहां की जनता को आश्यर यह नहीं होगा नितिश कुमार का फिर से दल बदलना अब उनकी फिद्रत बन चुकी है बिहार में बड़े CIC दावपेज के बाद नितिश कुमार के इस्तिफा के साथ ही महागडबंदन सरकार का अंत हो गया और नितिश कुमार ने राजभवन में नौई बार सीयम पद की सपत ली नितिश कुमार के अलावा समराट चौधरी और विजय सिन्ह को उपमुकी मंतरी पनाया गया वहीं डॉक्टर प्रेम कुमार बीजेपी से विजय कुमार चौधरी जदिउ से विजेंदर परसाध यादव जदिउ से स्रवन कुमार जदियू से संतोस कुमार सुमन हिंदुस्तान आवाम मोर्चा एवं सुमित कुमार सेंग को निर्दलिया से भी मंत्री पद के लिए सपत ग्रहन कराया गया वहीं इसको लेकर रविवार को भागलपूर जिला जदियू के नेताओं ने समारनाले के समीप पटेल चौक पर जश्न मनाया जदियू जिला प्रवक्ता शिशुपाल भारती, अंजु कुश्वाहा, सौम राज, विकास कुमार समेथ काफी संख्या में जदियू कारिकरताओं निनितिश कुमार और इंडिये के समर्थन में जम कर नारिवाजी की साथ ही एक दूसरे को मिठाई किला कर सरकार गठन की बधाई दी शिशुपाल भारती ने कहा कि बिहार के विकास और जनता के हित में उनके नेता ने या फैसला लिया है या ना सिर्फ पार्टी बलकि बिहार के लिए भी साकरातमक कदम है और आज उस लोगों का हो गया है यानि हमारे अलावे आठ लोगों का हो गया है वो अब बाती जो बचेंगे उसको बहुत जल्दी और कपिट्रों का फोज आएगा लेकिन आज इतने लोगों का किया गया है ताज तो आप सब गांस करीए है इरो पार्टी का और एक इंडिपेंट्रेंट रखे का किया ज़िका रहे हैं दो चीज़ें बता देना चाहते हैं एक तो समराट चोथरी जी का और विजय कुमार सिना जी का ये दोनों को हम मैं मुख्य मंत्री हूँ और देरे बाद वो मंत्री रहेंगे एक समराट चोथरी जी और विजय कुमार सिना ये दोनों मुख्य मंत्री रहेंगे और विजय काम करते हैं इसी काम को आगे बढ़ाएंगे तो इसी में हमना लगे रहेंगे अतार नौमी वार मुख्य मंत्री बनने का मौका हमारे पार्टी के राष्टे देट को मिला है वहीं दूसरी और कई ऐसे जगह भी हैं जहां अवेवस्था को लेकर लोग शंगर्स करने को विवश हैं ताजा मामला भागलपुर रेलवे स्टेशन से जुड़ा है जहां रेलवे स्टेशन पर मूलभूत सुविधाओं की कमी को देखते हुए एक वेक्ति के द्वारा अमरन अंसन की शुरुवात कर दी गई रविवार को दूसरे दिन भी अंशन जारी रहा जबकि अंदोलन करने वाले डॉक्टर मनीश कुमार मिस्टरा का कहना है कि जब तक रेलवे स्टेशन पर मूलभूत सुविधाएं दुरुस्त नहीं होंगी तब तक उनका अंशन जारी रहेगा और वेवस्था को दुरुस्त कराने के लिए वो यहीं पर अपने प्रांध क्यागने को तैयार है उन्होंने मालडा डिवीजन अंतरगत भागलपूर एवं जमालपूर रेलवे स्टेशन पर शौचाले समेत अन्यक कई सुविधाओं की मांग की है उन्होंने कहा कि रेलवे के वानिचिकर विभाग, इंजिनियरिंग विभाग और उपरेटिंग विभाग मिलकर जनता का शोसन करने में लगे हैं जबकि रेलवे के द्वारा सौचाले की निश्विधा यात्रियों को उपलब्द कराने के बज़ाए ठेकेदारों के द्वारा परतेक 31 से 10 रुपए अव्वे तरीके से वसूला जाता है बता दें कि यह परेशानी काफी दिनों से चल रही है लेकिन अब तक इसमें सुधार के लिए कोई प्रयाश नहीं किया गया है बागलपुर के समाहर नाले परिसरिस्टित पेंसनर सामाज भवन में रविवार को एक्टू का छठा जिला सम्मेलन आयो जित किया गया इस दोरान आगामी 16 फरवरी को होने वाले देश्वियापी हड़ताल कारिक्रम को लेकर चर्चाएं की गई जिसमें गठवंदन के नेताओं ने केंदर सरकार के खिलाब जम कर हमला बोला कारिक्रम में केंदर सरकार पर फाशिवादी ताक्तों के साथ पुंजी वाद को बढ़ हवा देने का आरोप लगाया गया साथी वक्ताओं ने कहा कि समाज वीभाजन के कगार पर है जबकि लोक तांत्रिक व्यवस्ता के तहट सत्ता पर काबिज दलों के द्वारा समिधान के अनुसार बने कानून के अनुरूप कारिय किया जाना चाहिए जिसका लाब देश भर की जनता को मिल सके इस दौरान मज़़ूरों के हक और अधिकार को लेकर कानून पर हमला करने का रूप भी केंदर सरकार पर लगाया गया कारिक्रम का संचालन एकटू के राज्य सहजिला सचीव मुकेश मुक्त ने किया करक्रम को एक्टू के राश्टिय सचिव आरेन ठाकूर, डॉक्टर एसके शर्मा, बिंदेश्वरी मंडल ने भी संबोधित किया समेलन में भागलपूर के अलगलग छेत्रों से चुने हुए जनप्रतिनीधी और नेता शामिल हुए केंदर सरकार द्वारा बिहार के पुरू मुख्यमंत्री करपूरी ठाकूर को मरनो प्रांत भारत रत्म से सम्मानित किया जाने पर अभीबार को राश्टिय लोग जनतादल भागलपूरी काई द्वारा अभार मार्च निकाला गया जिसमें जणनायक करपुरी ठाकूर को भारत रतन देने के लिए परधान मंतरी नरेंदर मोदी का आवार व्यक्त किया गया आवार मार्च घंटा घर से निकल कर इस्टेशन चौक तक पहुंची बता दें कि करपुरी ठाकूर दो बार बिहार के मुख्यमंतरी रहे इसके अलावा पिछले वर्गों के हितों में वकालत करने के लिए वह जाने जाते थे मुख्यमंतरी के उनके कारिकाल में भूमी सुधार और वन्चीतों को शसक्त बनाने के लिए अनेकों कारियों का क्रियान वायन किया गया जन्ता के लिए दिये गए उनके योगदानों के कारण उन्हें इस पुरुसकार से सम्मानित किया गया आवारमार्च यात्रा में राष्टिये लोग जन्ता दल भागलपुरी काई के दर्जनों कारीकरता शामिल थे आज हम लोग करपुरी सहब को जो भारत रनती आ गया है इसलिए हम लोग परदान मंत्री का आभार ब्यक्त करने के लिए राष्टिये लोग जन्ता दल के सभी कारेकरता उपस्थित हुए हैं यह यात्रा हम लोग घंटागर चोक से दीप नरायन सिंग इसमारक से लेके अमबेतकर चोक इस्टेशन चोक तक हम लोग जाएंगे और वहाँ पर हम लोग इस यात्रा को समाप्त करेंगे अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परिशान तो चिंता छोड़िये क्योंकि अब भागलपूर में आ गया है इन सब का समाधान निराला स्पीच एन हीरिंग क्लिनिक, ओडियोलोजी, स्पीच थेरेपी के साथ साथ, विशुस्तरिये बेस्ट डिजिटल हीरिंग एड विद रिचार्जेबल एंड ब्लुटीथ फैसिलिटी, तो आज ही सुनने की जाच कराएं तथा सुनने की मर्शीन लगवाएं निराला स्पीच एन हीरिंग क्लिनिक, हमारा पता है बड़ी पोस्ट ओफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, भागलपुर, मोबाइल, 70501-93341, हमारी दो और भी शाखाएं हैं, उर्णिया में, पंचबटी कॉम्पलेक्स बिहार टॉकिज रोड, लाइन बाजार पूर्णिया और अररिया में, टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में, ए भी मेडिकल के समीब। गुड़ा के लोग प्रिया सांसत सभाजपा के कद्दावर नेता निशिकांत दुबेका जन्न दिन, गौशाला बचाओ संघर्स समीती के अध्यक चाविजीत गुपता के आवाश पर धूम धाम से मनाया गया, इस दवरान भागलपूर नगरनिगम की महापौर डॉक्टर वसंधराल, बाचपानेता, ओम भाशकर समेत अन्युपस्थित लोगों ने केक काटकर निशिकांत दुबे को जन्न दिन की बथाई दी, वहीं अविजीत गुपता ने बताया कि उनके द्वारा बच्चों के बीच खेल सामगरी का वित्रण भी किया गया, साथी मौजूद नेता को अपने दिल में बसा कर रखते हैं, यही कारण है कि हर वर्ष उनका जन्म दिन बड़े धूमधाम से मनाया जाता है, मौके पर कई गणमानियती थी मौजूद रहे समवेत एवं पैरवी नई दिल्ली के संयुक्त तत्वधान में भागलपूर इस्तित एक होटल में रविवार को लेंगी का प्राध्धों से बालकों का सनरक्चन अधिनियम 2012, किर्यानवयन और हमारी भूमी का विशय पर कारिशाला का आयो जान किया गया कारिशाला का उदगाटन पौक्षो कोट के विशेस लोकभ योजक शंकर जेकिशन मंडल, अधिवक्ता शूस्री शची, समवेत की अध्यक्ष छाया पांडे, अधिवक्ता गंगेश कुमार, समाजिक कारिकरता मुहम्मद शाहीन अनीस, तथा समवेत की निर्देशक विक् का सिकार पाया गया, यह अकड़ा ना केवल चौकाने बाला है, बलकि भईभीत करने वाला भी है, बच्चों के साथ लेंगी कपराधों की भयावक्ता का अंदाज इसी बात से लगाया जा सकता है, कि इन में से मातर पांच भीजदी ही, पुलीस धाने तक पहुंसते हैं, व तरैसी घटनाओं से बच्चों के सनरक्चन में अपनी समुचित भूमी का और जिमेदारी नहीं नीभा पाते, तो वो भी अपराध की श्रेणी में आते हैं, कारिश्टाला के खुला सत्र में शिक्चकों एबमेक्टिविश्टों ने प्रस्न भी पूछा, तथा अपने अ प्रतिन इधी एवं अभिवावक मवजूद रहे। संपता कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है, शिवसे बड़ा न कोई ज्यानी है और नहीं कोई दानी। कारिक्रम में डॉक्टर रमित कुमार, रामिश्वर मंडल, राम नारायन समेत अलग-अलग राज्चियों से आए, शिवसे से मवजूद रहे।